Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा ये लेक्चर आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस लेक्चर में हम आपके चैप्टर गुणोत्तर श्रेणी अर्थात Geometric Progression के सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिस इंपॉर्टेंट टॉपिक का नाम है गुणोत्तर माध्य। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम सीखेंगे गुणोत्तर माध्य क्या होता है। उसके उपरांत हम लोग गुणोत्तर माध्य और समांतर माध्य के बीच में एक रिलेशन बनाएंगे, जिसके बिहाफ पर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देन हम लोग आज के इसी लेक्चर में सीखेंगे कि अगर हमें दो राशियां दी गई हों, दो संख्याएं दी गई, उनमें उनके बीच में कई सारे गुणोत्तर माध्य पद अगर हमें निवेशित करने हों, उन्हें ज्ञात करने हो, तो उसे हम लोग कैसे ज्ञात करें। तो डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आइए फटाफट से आज के इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, प्रीवियस कई दिनों से आप लोगों का लेक्चर नहीं हो पा रहा था, आप लोग क्लास नहीं चल पा रही, उसका रीज़न क्या था, मैंने टेलीग्राम पर पोस्ट डाली थी कि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। अभी सब कुछ ठीक है, अब आपको रेगुलर क्लास मिलेगी। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है गुणोत्तर माध्य। यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं और ये समझते हैं सबसे पहले कि गुणोत्तर माध्य मीन्स ज्योमेट्रिक मीन, ठीक है। गुणोत्तर माध्य जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलेंगे डियर स्टूडेंट्स ज्योमेट्रिक मीन। आराम से समझिएगा, सारे टॉपिक को नोट्स बनाते हुए चलिएगा, ठीक है। ज्योमेट्रिक मीन जिसको शॉर्ट में हम लोग डियर स्टूडेंट्स जीएम भी लिखते हैं, शॉर्ट में इसको हम लोग जीएम भी लिखते हैं। तो आइए सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि ये गुणोत्तर माध्य होता क्या है। आपको याद होगा कि जब मैं आपको समांतर श्रेणी अर्थात अरिथमेटिक प्रोग्रेशन पढ़ा रहा था तो वहां पर मैंने समांतर माध्य आपको सिखाया था। वहां आपको बताया गया था कि अगर ए बी सी तीन संख्याएं हैं जो कि समांतर श्रेणी में है, तो जो बीच वाला मीन्स जो बी होता है वो ए और सी का समांतर माध्य कहलाता है। तो सेम वैसे यहां पर भी सीखना होता है। देखिए समझिए डियर स्टूडेंट्स, यहां कहते हैं यदि, यदि A comma B comma C are in GP, are in GP का मतलब ये कहाँ है, गुणोत्तर श्रेणी में है। देन ध्यान देना, then B is called, B is called, B कहलाता है GM means geometric mean of A and C, A and C. Hindi में क्या बोलेंगे इसको, बोलेंगे यदि ए बी सी कहाँ है, गुणोत्तर श्रेणी में है, तो बी जो है वो ए और सी का गुणोत्तर माध्य कहलाता है, ठीक है। अब आप समझो, अब बात यह उठती है कि बी जो है वो ए और सी का गुणोत्तर माध्य तो है, ज्योमेट्रिक मीन तो है, लेकिन अगर हमें इस बी को ए और सी के टर्म में फाइंड करना हो तो हम लोग इसको कैसे फाइंड करेंगे, आइए फार्मूले का डेरिवेशन करते हैं। आप यहां बोलोगे डियर स्टूडेंट, सिंस A comma B comma C are in GP, ध्यान दें ये कहाँ है, जीपी में है। देयरफॉर जीपी की प्रॉपर्टी होती है कि बी अपान ए करो या सी अपान बी। इसका मतलब क्या है, सेकेंड टर्म को फर्स्ट से डिवाइड करो या थर्ड टर्म को सेकेंड से डिवाइड करो, रेशियो सेम आता है, इसे हम कॉमन रेशियो कहते हैं। अब इसको जब आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा B square is equal to A C, तो यहाँ बी इज इक्वल टू आपको मिल जाएगा अंडर रूट ए सी। यही है डियर स्टूडेंट्स हमेशा गुणोत्तर माध्य को ज्ञात करने का तरीका। कहने का मतलब यह है कि अगर हमारे पास कोई भी दो राशियां दी गई हैं, उनका हमें गुणोत्तर माध्य अर्थात ज्योमेट्रिक मीन फाइंड करना है, तो दोनों को मल्टीप्लाई करके उनका स्क्वायर रूट हम लोग अगर फाइंड कर लेते हैं तो हमें उनका गुणोत्तर माध्य मिल जाता है। कहने का मतलब समझिए, नोट में यहाँ लिखते हैं, नोट में लिखते हैं कि if X and Y are two positive real numbers, real numbers, अगर x और y दो पॉजिटिव रियल नंबर हैं, then then there GM, मतलब इनका गुणोत्तर माध्य क्या हो जाएगा, अंडर रूट एक्स वाई हो जाएगा। ये फार्मूला होगा किन्हीं भी दो राशियों के गुणोत्तर माध्य को ज्ञात करने का। अब आइए एक छोटा सा एग्जाम्पल समझ लेते हैं। एग्जाम्पल देखिए, जैसे मान लीजिए हमसे कह दिया जाए कि भैया चार तथा सोलह, चार तथा सोलह का गुणोत्तर माध्य ज्ञात कीजिए, गुणोत्तर माध्य ज्ञात कीजिए। समझ रहे हैं, आपको क्या करना है, इन दोनों का गुणोत्तर माध्य ज्ञात करना है। तो ज्योमेट्रिक मीन कैसे फाइंड होगा, geometric mean equal to under root four into sixteen, तो अंडर रूट हो जाएगा सिक्सटी फोर, जिसका मतलब एट होगा। तो इन दोनों राशियों का जो गुणोत्तर माध्य मीन्स ज्योमेट्रिक मीन होगा वो कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है। जिन भी दो राशियों का, जिन भी दो राशियों का हमें गुणोत्तर माध्य ज्ञात करना होगा उन दोनों को गुणा करके उनका स्क्वायर रूट हम निकाल लेंगे, आराम से हमें उनका गुणोत्तर माध्य ज्ञात हो जाएगा। और भी एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। जैसे आपसे कह दिया जाए find G M of A square and B square, समझिए आपसे कह दिया जाए कि ए स्क्वायर और बी स्क्वायर का क्या फाइंड करिए, गुणोत्तर माध्य ज्ञात करिए, ज्योमेट्रिक मीन फाइंड करिए, तो आप कैसे फाइंड करेंगे? तो आप सिंपल सा लिखोगे ना, इसका जब सोल्यूशन आप करेंगे तो कैसे करेंगे, सोल्यूशन कैसे करेंगे, geometric mean is equal to आपका under root A square B square हो जाएगा। तो ज्योमेट्रिक मीन इक्वल टू क्या आएगा, ए बी आ जाएगा इसका ज्योमेट्रिक। मतलब ऐसे अलग अलग डिजिट को चेंज करके अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा गुणोत्तर माध्य क्या होता है और किन्हीं दो राशियों के बीच में अगर हमें एक गुणोत्तर माध्य पद की गणना करनी है, उसे फाइंड करना है, तो उसको हम लोग कैसे फाइंड करते हैं। क्लियर हो गया। आगे आगे बढ़ते हैं। एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट आप लोग ध्यान रखिएगा डियर स्टूडेंट, बहुत ही ज्यादा यूज होगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट नोट है, स्टार बना के आप इसको कर लीजिएगा। वो क्या है, देखिए डियर स्टूडेंट्स, अभी अभी हम लोगों ने देखा है कि if A comma B comma C are in GP, अगर ए बी सी जीपी में है देन हमें ये मिला है कि B square is equal to A C होगा। बी स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, A C. This is the most important result, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, आप ध्यान रखिएगा। अक्सर आता है कि प्रूफ करिए कि ये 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 गुणोत्तर श्रेणी में है, ये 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 Geometric Progression में है। जैसे मान लीजिए हमें कहीं प्रूफ करना होगा, हमें प्रूफ करने के लिए आ गया to prove that P Q R in GP, हमें प्रूफ करना है कि पी क्यू आर कहाँ है, जीपी में है। तो इसको प्रूफ करने का तरीका हमेशा यही होगा कि Q square equal to P R. अगर आप ये शो कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, प्रूफ हो जाएगा। तो हमेशा से ध्यान रखिएगा कि अगर तीन राशियां, थ्री क्वांटिटीज कहाँ है, Geometric Progression में है, या न-, मतलब आपको उसको प्रूफ करना है कि ज्योमेट्रिक में प्रोग्रेशन में है, तो बीच वाली का स्क्वायर फर्स्ट और थर्ड के प्रोडक्ट के इक्वल दिखाना होगा। अगर इस मिडिल वाली, बीच वाली का स्क्वायर फर्स्ट और थर्ड के प्रोडक्ट के इक्वल आप दिखा देंगे तो ये प्रूफ हो जाएगा वो राशियां कहाँ है, गुणोत्तर श्रेणी में। और कोई एग्जाम्पल देखिए, जैसे अगर हमें प्रूफ करना है जैसे X square Y square Z square are in GP, suppose करिए हमें ये प्रूफ करना है, तो क्या करेंगे हम, देन आपको क्या शो करना होगा, बीच वाले का स्क्वायर पहले और तीसरे के स्क्वायर के क्या होगा इक्वल, तो y की power four equal to X square Z square, है ना। इस तरीके से हमेशा ध्यान रखिएगा। सपोज करिए ए क्यूब बी क्यूब और सी क्यूब को जीपी में प्रूफ करना हो, हमें प्रूफ करना है कि A cube B cube C cube कहाँ है, जीपी में है, तो उस सिचुएशन में देन आपको क्या शो करना पड़ेगा, इस बीच वाली का स्क्वायर और फर्स्ट और थर्ड के क्यूब के इक्वल होगा, means b to the power six equal to A cube C cube, ये हो जाएगा। तो हमेशा से ध्यान रखिएगा कि अगर हमें थ्री क्वांटिटीज को, थ्री क्वांटिटीज को कहाँ प्रूव करना है डियर स्टूडेंट्स, हमें प्रूफ करना है वो जीपी में है, तो हम क्या प्रूफ करेंगे, हम क्या शो करेंगे, हम ये शो करेंगे कि मिडिल वाली, बीच वाली का जो स्क्वायर है वो फर्स्ट और थर्ड के प्रोडक्ट के इक्वल है। ऐसा अगर हम बात करें इन, इन एपी में, अगर आपको एपी वाली कंडीशन डियर स्टूडेंट्स याद हो तो एपी में आपको सिखाया गया था कि अगर थ्री क्वांटिटीज एपी में होती हैं तो हम लोग वहां पर क्या शो करते हैं। देखिए जैसे A B C are in AP, then आपको दिखाया गया था two B equal to A plus C आप प्रूव करिएगा, मतलब मिडिल वाले का टू टाइम फर्स्ट और थर्ड के सम के इक्वल होता है। इस चीज को आप हमेशा से ध्यान रखिएगा, यहां पर हमेशा से याद रखिएगा आप लोग डियर स्टूडेंट्स क्या कि A B C are in GP, अगर जीपी में होंगी तो B square equal to A C करना होगा हमें, जहां भी शो करना होगा। और A B C are in A P अगर होंगे तो two B equal to A plus C, ऐसा हमें शो करना होगा। इस चीज़ को हमेशा से आप लोग ध्यान रखिएगा, आगे चल के हम लोग इसका यूज क्वेश्चंस को सॉल्व करने में करेंगे। तो अभी डियर स्टूडेंट्स आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा कि गुणोत्तर माध्य क्या होता है और किन्हीं दो संख्याओं का, किन्हीं दो राशियों का अगर हमें गुणोत्तर माध्य ज्ञात करना है तो उसको हम लोग कैसे ज्ञात करते हैं। अब हमारा टॉपिक है किन्हीं दो राशियों के बीच में यन गुणोत्तर माध्य पदों की गणना। कभी-कभी क्या होता है कि दो संख्याएं दी गई होती हैं और उन द-, दो संख्याओं के बीच में कई सारे गुणोत्तर माध्य पदों की गणना करनी होती है। तो जब कई सारे गुणोत्तर माध्य पदों की गणना करनी होगी तो उसको हम लोग कैसे करेंगे, आइए समझते हैं। ये कैलकुलेशन जो हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं डियर स्टूडेंट्स, ये कैलकुलेशन आप लोग समांतर श्रेणी में भी कर चुके हैं, लेकिन यहां पर आपको बस थोड़ा सा चेंज करना होगा, बाकी आप लोग आसानी से समझ पाएंगे। ठीक है, एग्जाम्पल भी दूंगा एक और यहां पर प्रोसेस भी सिखाऊंगा। देखिए ध्यान से, दो राशियों या संख्याओं कह सकते हैं ए तथा बी के मध्य, बी के मध्य यन गुणोत्तर माध्य की गणना, की गणना, calculation of n geometric mean between A and B. ठीक, ये टॉपिक हमारा calculation of n geometric mean between A and B. हमें दो क्वांटिटीज गिवन है, दो नंबर्स गिवन है और वो कौन है, ए और बी है। उन ए और बी के बीच में हमें एन ज्योमेट्रिक, अ, मीन एन गुणोत्तर माध्य की गणना करनी है। आइए प्रोसेस को समझिए कैसे करते हैं। या हम लोग लेट कर लेते हैं, मानते हैं, माना ए तथा बी के मध्य, मध्य एन जी एम क्रमशः, ध्यान देना, क्रमशः G one comma G two comma G three dot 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 G N है। ऐसा किया जाएगा, ऐसा हम लोग समांतर श्रेणी में किए थे। अगर आपको याद हो तो वहां माना गया था कि माना ए तथा बी के मध्य एन समांतर माध्य A one A two A three dot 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 A N होते हैं। यहाँ पर हमने गुणोत्तर माध्य माने ज्योमेट्रिक मीन लिया है, तो इसलिए इसको G one G two G three से दिखा दिया है। अब आप यहाँ बोलेंगे अतः अतः A comma G one comma G two comma G three dot dot G N comma B are in G P. ये कहाँ होंगे? जीपी में होंगे, गुणोत्तर श्रेणी में होंगे। अब हमें चाहिए क्या डियर स्टूडेंट्स? यही G one, G two, G three, G N, इन्हीं की वैल्यू चाहिए। अब इस वैल्यू को हम कैसे फाइंड कर सकते हैं? आप देखेंगे क्योंकि ये क्या बन रहा है, एक Geometric Progression बन रहा है, एक जीपी बन रही है। तो अगर ये जीपी बन रही है तो अगर हमें ये फाइंड करना है तो इस फर्स्ट टर्म को आर से मल्टीप्लाई करना होगा, तभी तो G one equal to A R. तो हमें यहाँ पर इस जीपी का आर फाइंड करना है। अगर इस जीपी का आर हम फाइंड कर लेते हैं मीन्स कॉमन रेशियो, तो हमारा काम बन जाएगा। तो आइए देखिए, समझिए कैसे। यहाँ हम सिंपली बोलेंगे इन एबव जीपी, इस जीपी में फर्स्ट टर्म आपको दिख रहा होगा साफ साफ, इसका फर्स्ट टर्म अर्थात ए जो है वो ए ही है। लास्ट टर्म, ठीक, लास्ट टर्म एल जो है वो कितना है, बी है। आगे बढ़िएगा, आगे बढ़िएगा, number of terms, number of terms मतलब पदों की संख्या जो होगी वो एन प्लस टू होगी। कुल पदों की संख्या कितनी होगी, एन प्लस टू होगी। आप यहां मान लीजिए, लेट कर लीजिए, माना इसका सार्व अनुपात means common ratio equal to R ले लेते हैं। Therefore L equal to B given है, इसका फार्मूला ए आर की पावर एन माइनस वन होता है। अब देखो ये आर की वैल्यू तो आर ही है, एन की जगह पे आप n plus two minus one कर दोगे, यहाँ बी अपान ए आ जाएगा। तो आर की power n plus one equal to B upon A होगा, तो r equal to B upon A whole to the power one upon n plus one हो जाएगा। ये हो जाएगा हमारा आर की वैल्यू, ठीक। अच्छा, एक बात कंफ्यूज करती है स्टूडेंट्स को कि सर ये एन प्लस टू कैसे हो गया। डियर स्टूडेंट देखिए, ए और बी के बीच में हमने एन पद ला करके रखे, एन टर्म्स रखे, तो एन ये हो गया और दो पहले से था तो एन प्लस टू इसलिए हो जाता है। अब जब आर की वैल्यू हो जाती है, फाइंड हो जाती है, तो बहुत ही आसानी से नाउ सब निकल जाएगा। जी वन इक्वल टू क्या होगा, ए आर, तो जी वन इक्वल टू ए है ही और आर की value B upon A whole to the power one upon n plus one. ये आपको जी वन मतलब पहला गुणोत्तर माध्य पद मिल गया। ऐसे ही जी टू निकालोगे तो ए आर स्क्वायर आएगा, तो ए तो है ही, आर स्क्वायर मतलब बी अपान ए, अब ये टू की पावर ये हो जाएगा, ये जी टू आ जाएगा। ऐसे ही आगे की प्रोसेस होती चली जाएगी। जी थ्री निकालना है तो ए आर क्यूब हो जाएगा एंड सो ऑन, सारी वैल्यू हमें फाइंड हो जाती है। तो ये प्रोसेस होती है, ये तरीका होता है किन्हीं भी दो दी गई धनात्मक संख्याओं के मध्य में एन गुणोत्तर माध्यिक पदों की गणना करने का, ये प्रोसेस होती है, ये तरीका होता है। अब आइए एक छोटा सा क्वेश्चन इसी के बिहाफ पर मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूं, जिससे आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से डियर स्टूडेंट समझ में आ जाएगा। एक क्वेश्चन ले लेते हैं, कह रहा है एक सौ साठ था पाँच के मध्य, ध्यान दो, 160 तथा एग्जाम्पल देखेंगे पाँच के मध्य, ठीक, पाँच के मध्य चार जीएम की गणना कीजिए। ये हमारा क्वेश्चन है, समझिए ध्यान से। ये एग्जाम्पल है जो हमें सॉल्व करना है। 160 और 5 के बीच में हमें चार मध्य पद और वो समांतर, सॉरी गुणोत्तर मध्य पद की गणना करनी है। तो देखिए कैसे करेंगे इसको, आप लेट करेंगे, इंग्लिश में कर देते हैं इसको, let let four G M R, क्या लेट करेंगे, G one G two G three G four, ऐसा लेट कर लीजिए। चार हैं तो ऐसे आप लेट कर लीजिए। Therefore one sixty comma G one comma G two comma G three comma G four comma five are in G P. यही तो प्रोसेस सिखाई गई, एकदम सेम यही प्रोसेस चलेगी। ये कहाँ है, जीपी में है। अब यहाँ आप लोग बोलोगे इन एबव जीपी, इस जीपी में ए इक्वल टू सिक्सटीन है, एल इक्वल टू फाइव है, नंबर ऑफ टर्म सिक्स हो जाएगा, आर की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। कॉमन रेशियो को हम लेट कर लेंगे। नाउ अब देखिए, now L equal to five है, एल का formula A R to the power N minus one equal to five. अब एक वैल्यू रखो यहाँ पर, सिक्सटीन नहीं है बच्चों, वन हंड्रेड सिक्सटी है, ठीक है, वन सिक्सटी है। तो यहाँ आप रख दो, डायरेक्ट रख देते हैं, वन सिक्सटी हो जाएगा। तो आर की पावर यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी है, six, six minus one equal to five upon one hundred sixty, ठीक। तो R to the power five equal to, देखो ये कटेगा, पाँच तिहाई पंद्रह, ठीक है, उसके बाद पाँच छक तीस, यही तो आएगा, नहीं नहीं पाँच दूना दस, बत्तीस आएगा ना, थर्टी टू। तो ये आपको मिलेगा वन अपान थर्टी टू। तो R to the power five equal to one upon two to the power five होगा ये। तो यहाँ से आर की वैल्यू जो है आपको वन बाई टू मिल जाएगी, ठीक। अब जब आर की वैल्यू मिल गई तो सारी वैल्यू आराम से मिल जाएंगी, कोई दिक्कत ही नहीं। आइए समझते हैं कैसे, इसको इरेज करते हैं अब हम, आप इसको समझ चुके होंगे। आर की वैल्यू जब आ गई तो G one G two G three को फाइंड करना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। आर आ चुका है, आइए आगे की प्रोसेस करिए। नाउ अब देखो, अब हम जी वन निकालेंगे। जी वन का फार्मूला ए आर होता है, तो जी वन इक्वल टू ए की वैल्यू कितनी है वन सिक्सटी और आर की वैल्यू वन बाई टू है। तो जी वन की वैल्यू इसको करिए आप लोग, कितना आ जाएगा, एटी आ जाएगा, या जी वन आ जाएगा पहला आंसर।
और G two equal to A R square आएगा, तो 160 इंटू ये वन बाई फोर हो जाएगा, तो यहाँ 40 आ जाएगा, तो जी टू की वैल्यू कितनी आएगी, 40 आ जाएगी। समझ आ रहा है? ऐसे आप जी थ्री निकाल लीजिएगा, ए आर क्यूब करके आप देखेंगे जी थ्री ट्वेंटी आ जाएगा, ऐसे जी फोर जो होगा वो आपका 10 आ जाएगा। आधा होता चला जा रहा है कुल मिला के। समझ में आ गई बात है आप लोगों को, कितना आसान सा टॉपिक था। तो गुणोत्तर माध्य क्या होता है और किन्हीं दो राशियों के बीच में कैसे हम कई सारे गुणोत्तर माध्य पदों की गणना करते हैं, ये दोनों टॉपिक आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब एक छोटा सा टॉपिक और बच रहा है dear students, relation between arithmetic mean and geometric mean, समांतर माध्य और गुणोत्तर माध्य में संबंध। समांतर माध्य में और गुणोत्तर माध्य में क्या रिलेशन होता है, क्या संबंध होता है, ये हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और ये, ये जो है इस चैप्टर का और इस एक्सरसाइज का और इस चैप्टर का साथ ही साथ सबसे लास्ट टॉपिक होगा। इसके बाद हम लोग केवल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो हमारा टॉपिक है समांतर माध्य, समांतर माध्य एवं गुणोत्तर माध्य, गुणोत्तर माध्य में संबंध। ठीक, समांतर माध्य एवं गुणोत्तर माध्य में संबंध, इसको बोलेंगे हम relationship between arithmetic mean and geometric mean. किन्हीं दो राशियों के समांतर माध्य और गुणोत्तर माध्य में क्या रिलेशन होता है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, आइए समझते हैं। रिलेशन हमेशा ध्यान रखिएगा आप लोग, रिलेशन होता है बच्चों की arithmetic mean is always greater or equal than geometric mean. किन्हीं भी दो धनात्मक वास्तविक संख्याओं का ध्यान रखना, धनात्मक वास्तविक संख्याओं की बात कर रहे हैं, अगर निगेटिव नंबर लोगे तो ये रूल नहीं लगेगा, ये केवल धनात्मक वास्तविक संख्याओं के लिए ही है कि किन्हीं भी दो धनात्मक वास्तविक संख्याओं का समांतर माध्य उनके गुणोत्तर माध्य से सदैव बड़ा या बराबर होता है, ये रिलेशन है। तो आइए समझते हैं, यहां लेट कर लेते हैं, लेट करिएगा, let A and B are two positive real numbers, ध्यान देना रियल नंबर्स। इसका मतलब क्या है, माना ए तथा बी दो वास्तविक, या आप ऐसे कहिए दो धनात्मक वास्तविक संख्याएं हैं, धनात्मक वास्तविक संख्याएं हैं, ऐसा हम लोग लेट कर लेते हैं। ठीक, देयरफॉर इनका जो अरिथमेटिक मीन होगा वो a plus b by two होगा, सबको पता है, इसको इक्वेशन फर्स्ट लेट कर लिया जाएगा। एंड इनका जो ज्योमेट्रिक मीन होगा वो अंडर रूट ए बी होगा डियर स्टूडेंट्स, ये भी सबको पता है। ध्यान से समझिए आप लोग, दो राशियां, दो नंबर्स हमने लेट किया ए और बी, तो इनका जो समांतर माध्य मीन्स अरिथमेटिक मीन होगा वो a plus b by two आएगा, इनका जो ज्योमेट्रिक मीन आएगा वो रूट ए बी आएगा। अब हमें ये शो करना है कि अरिथमेटिक मीन ज्योमेट्रिक मीन से बड़ा होता है, तो हम देखिए कैसे प्रूफ करेंगे। नाउ ये जो आपका इक्वेशन फर्स्ट है, इस इक्वेशन फर्स्ट से इक्वेशन सेकंड को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, तो क्या मिलेगा, arithmetic mean minus geometric mean is equal to a plus b by two और माइनस में रूट ए बी हो जाएगा। ध्यान देना सभी लोग, तो यहाँ मिलेगा arithmetic mean minus geometric mean equal to a plus b minus two root a b upon में टू हो जाएगा। क्लियर हो गई बातें। अब आगे समझिए, यहाँ मिलेगा arithmetic mean minus geometric mean, इसको डियर स्टूडेंट्स आप चाहो तो रूट ए का स्क्वायर प्लस रूट बी का square minus two into root a into root b आप लिख सकते हैं, अपान में टू लिख सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब आगे समझिए, इसको हम चाहें तो arithmetic mean minus geometric mean equal to, इधर देखो यहां पर हम root a minus root b का होल स्क्वायर बाई टू लिख सकते हैं। बात समझ में आ रही है डियर स्टूडेंट्स। अब यहां पर थोड़ा ध्यान दीजिए आप लोग, ये जो आया है ये क्या है, किसी का अगर स्क्वायर लगा हो, किसी भी नंबर का अगर स्क्वायर लगा हो तो वह हमेशा पॉजिटिव आता है। तो इसका मतलब ये है, देयरफॉर हम ये कह सकते हैं कि arithmetic mean minus geometric mean जो आ रहा है ये कैसा है, एक पॉजिटिव है, एक पॉजिटिव है। अब मुझे आप बताइए, जैसे हमारे पास कोई नंबर है, कोई संख्या है, उस नंबर में से कोई दूसरा नंबर आप सब्ट्रैक्ट करते हैं, मीन्स घटाते हैं, तो जब सब्ट्रैक्ट करते हैं तो रिजल्ट पॉजिटिव आता है। इसका मतलब क्या था, इसका मतलब यही है कि जो पहला नंबर था वो दूसरे से क्या था, बड़ा था। मतलब अगर ये अरिथमेटिक मीन ज्योमेट्रिक मीन से बड़ा था, इसलिए अरिथमेटिक मीन से ज्योमेट्रिक मीन सब्ट्रैक्ट करने पर पॉजिटिव रिजल्ट आ रहा है। अगर इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करने पर यहाँ निगेटिव रिजल्ट आ रहा होता तो इससे ये क्लियर हो जाता कि भैया ये जो है वो क्या है, ये जो क्या है छोटा है। तो आप यहाँ बोलोगे, देखो आप कहोगे since under root a minus under root b का whole square by two, this is always greater or equal than zero. ध्यान दीजिए, ये जो वैल्यू होगी इसकी वैल्यू या तो जीरो होगी या जीरो से बड़ी होगी, मीन्स निगेटिव नहीं होगी। Under root a minus under root b का होल स्क्वायर बाई टू जो आपको यहाँ से मिला है, इसकी वैल्यू जो होगी या तो वो जीरो होगी या तो जीरो से बड़ी होगी, मीन्स हमेशा पॉजिटिव आएगी या जीरो, कभी भी ये निगेटिव नहीं आएगी। तो देयरफॉर इसकी जो वैल्यू है वो कितनी है, Arithmetic mean minus geometric mean is greater or equal than zero. This implies that arithmetic mean is greater or equal than geometric mean. तो हमेशा से ध्यान रखिएगा डियर स्टूडेंट्स, किन्हीं भी धनात्मक वास्तविक संख्याओं का जो समांतर माध्य होता है, किन्हीं भी दो वास्तविक धनात्मक संख्याओं का जो समांतर माध्य होता है वो उनके गुणोत्तर माध्य से सदैव बड़ा या क्या होता है, बराबर होता है। बात समझ में इस तरह का क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, लेकिन ध्यान रखिएगा ये जो रूल है ये पॉजिटिव रियल नंबर के लिए है, पॉजिटिव रियल नंबर के लिए है। निगेटिव ले लेंगे तो दिक्कत हो जाएगी, निगेटिव ले लेंगे तो दिक्कत आ जाएगी। समझाएं कैसे, देखिए जैसे एक नंबर ले ले माइनस टू ले लिए माइनस एट, अब इनका अरिथमेटिक मीन अगर आप फाइंड करेंगे तो minus two minus eight by two, क्यों इसका मतलब माइनस फाइव आपको यहां से मिलेगा। ज्योमेट्रिक मीन अगर आप फाइंड करेंगे तो रूट के ऊपर minus two into minus eight, ठीक है, तो अंडर रूट सिक्सटीन आएगा, जिसका मतलब यहां पर आपका प्लस माइनस फोर होगा, प्लस माइनस क्या होगा, फोर होगा। अब अगर हम माइनस फोर को लें और ये माइनस फाइव लें, तब भी आप देखिए माइनस फोर माइनस फाइव से बड़ा होता है, तो इस केस में जो ज्योमेट्रिक मीन है वो अरिथमेटिक मीन से क्या आ रहा है, बड़ा आ रहा है। और अगर हम इसको प्लस फोर और माइनस फाइव ले लें तब भी यहाँ पर हमारा जो ज्योमेट्रिक मीन है वो अरिथमेटिक मीन से डियर स्टूडेंट्स क्या आ रहा है, बड़ा आ रहा है। इसका मतलब ये है कि जब हमने यहाँ पर निगेटिव रियल नंबर का यूज किया तो ये रिलेशन क्या हो गया, गलत हो गया। अब जब एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो कई सारे बच्चे वहां पर कंफ्यूजन में पड़ जाते हैं और अलग-अलग एग्जाम्पल लेकर के सोचते हैं और थ्योरम पर ध्यान नहीं देते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स थ्योरम ये है, कंसेप्ट ये है कि ए और बी दोनों क्या हैं, पॉजिटिव रियल नंबर्स हैं। मतलब कंसेप्ट ये बन रहा है कि किन्हीं भी दो वास्त-, धनात्मक वास्तविक संख्याओं का जो समांतर माध्य होता है वो उनके गुणोत्तर माध्य से, उनके ज्योमेट्रिक मीन से सदैव क्या होता है, बड़ा होता है। आई होप आपको सारे टॉपिक अच्छे से अब समझ में आ गए होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स ये जो हमारा गुणोत्तर श्रेणी का चैप्टर था, इस गुणोत्तर श्रेणी के, अ, चैप्टर के जितने भी टॉपिक्स थे, जितने भी कंसेप्ट थे, वो सारे के सारे कंसेप्ट मैंने आपको सिखा दिए हैं। कोई भी टॉपिक बचा नहीं हुआ है डियर स्टूडेंट्स। अभी आपको इस चैप्टर के बिहाफ पर एक लेक्चर और मिलेगा। उस लेक्चर में डियर स्टूडेंट्स मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा। उसके बाद ये चैप्टर आपका हो जाएगा समाप्त और फिर हम लोग एक नए सिरे से नए चैप्टर की शुरुआत करेंगे। डियर स्टूडेंट्स कुछ दिनों से लेक्चर नहीं हो पा रहा था, उसके पीछे का रीज़न क्या था मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि तबीयत ठीक नहीं थी मेरी। अभी सब कुछ ठीक ठाक है, अब आपकी क्लास रेगुलर होगी। मैंने टेलीग्राम पर पोस्ट भी डाला था, इसलिए हम अपने सभी स्टूडेंट से कहते हैं कि आप मेरे साथ जुड़े रहिए। आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। अगर अभी तक आप लोगों ने अपने टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है, जो कि DD Mathematical Solution के नाम से है, तो आप लोग जो है इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक भी दे दूंगा टेलीग्राम चैनल का, साथ ही साथ आप सर्च भी कर सकते हैं। टेलीग्राम ऐप अगर आप यूज़ करते हैं तो अच्छी बात है, नहीं यूज़ करते तो टेलीग्राम ऐप को इंस्टॉल करिए, उसमें अपनी आईडी वगैरह बना करके उसमें आप सर्च कर लीजिएगा DD Mathematical Solution, आपको अपना चैनल मिल जाएगा, उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर मैं आपको बुक की पीडीएफ वगैरह भी फ्री में प्रोवाइड करा देता हूँ और अगर कोई इन्फॉर्मेशन वगैरह होती है तो वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ, जिससे आप लोगों को किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होती है। डियर स्टूडेंट्स, आज का ये लेक्चर आप लोगों को कैसा लगा? इस लेक्चर में जितने भी टॉपिक्स मैंने आपको पढ़ाए, जितने भी कंसेप्ट मैंने आपको सिखाए, वो सारे के सारे टॉपिक्स आप लोगों को समझ में आ गए या नहीं आए, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। डियर स्टूडेंट्स, इसके पहले मैं चैप्टर फर्स्ट का कंप्लीट लेक्चर आपको प्रोवाइड करा चुका हूँ। उन सारे के सारे टॉपिक्स का जो प्लेलिस्ट बनी हुई है उसका डिस्क्रिप्शन में मैं आज लिंक भी दे दूंगा। अगर प्रीवियस किसी भी लेक्चर को आपने मिस किया है तो उसको देख लीजिए, जिससे आप मेरे साथ खूब अच्छे से कंटिन्यू कर सकें और बढ़िया से प्रिपरेशन कर सकें। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।